Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और हिस्ट्री की अपनी इस सीरीज में आज हम एक और टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे, पिछले ही टॉपिक का कंटिन्यूएशन है, gandhi जी साउथ अफ्रीका से वापस आ गए हैं अब भारत में। आज हम पढ़ेंगे जो अर्ली करियर है gandhi जी का भारत में, उसके बारे में समझेंगे, यानी कि शुरुआती जो सत्याग्रह किए हैं gandhi जी ने Champaran, Ahmedabad और खेड़ा में, आज हम उन टॉपिक्स को कवर करने जा रहे हैं। सबसे पहले तो मैं बताना चाहूंगा वही बात जो मैं हमेशा बोलता हूं, अगर स्टूडेंट्स ने पिछले सेशंस नहीं देखे हैं so make sure they watch all those sessions, right. आप StudyIQ की यूट्यूब चैनल पर जाइए, मेरे नाम से वहां पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उन प्लेलिस्ट पे आप पिछले सारे सेशंस को जरूर देखिए, उस पूरी कहानी को थॉरली तैयार कीजिए, क्योंकि जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं कि हम conceptual knowledge as well as factual knowledge दोनों को इकट्ठा करते हुए चल रहे हैं, राइट। सो हर एक सेशन में हम कॉन्सेप्ट्स तो बिल्ड कर ही रहे हैं, प्लस साथ ही साथ सारे फैक्ट्स को भी जोड़ते जा रहे हैं, ताकि किसी भी लेवल का आप एग्जामिनेशन दे रहे हो, भले ही वो एक दिवसीय एग्जामिनेशन हो या 3 टीयर लेवल के एग्जामिनेशन हो, सभी के लिए आपको काम आने वाले हैं ये sessions. So make sure you watch all those पिछले जितने भी सेशंस हैं उनको आप जरूर देखें और आगे आने वाले सेशंस के लिए ट्यून रहें। उसके अलावा ये सेशन आपको कैसा लगा डेफिनेटली कमेंट्स छोड़ें। पिछले सेशंस देखेंगे तो उनमें भी मैं बीच बीच में बहुत सारे सवाल पूछता रहता हूं, उनको आप देते रहिएगा जवाब, राइट। सेशंस हो सकता है कि कई बार आपको लगे कि बहुत लंबा है, सो आप पॉज कर करके देखिए, लेकिन देखिए जरूर, छोड़िएगा मत उन सेशंस को, बहुत बेहतरीन तरीके से तैयार किए गए हैं। और जैसा कि मैंने हमेशा से बोलता आ रहा हूं कि ये सेशन अभी केवल आपकी फाउंडेशन क्रिएट कर रहे हैं, धीरे धीरे हम एडवांस लेवल तक पहुंचेंगे। तो अगर आपको कहीं ऐसा लगता है कि बहुत सारे फैक्ट्स या अगर कॉन्सेप्ट जो है वो मैं हाईलाइट नहीं कर रहा हूं कुछ डीपर कॉन्सेप्ट्स को, तो वो जानकर किया जा रहा है, अभी मैं एडवांस लेवल पर नहीं गया हूं, केवल एक फाउंडेशन क्रिएट कर रहे हैं हम बच्चों की। So make sure you check those out. So आज के सेशन को शुरू करने से पहले मैं CSE aspirants को भी बोलना चाहूंगा कि इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उन्हें एक लिंक मिल जाएगा जो कि StudyIQ की लर्निंग एप्लीकेशन का है। उस एप्लीकेशन पर जाकर CSE से रिलेटेड एक पूरा स्मार्ट कोर्स वो सब्सक्राइब कर सकते हैं। उस पूरे स्मार्ट कोर्स में 1300 से प्लस वीडियोस है, बहुत सारी डाउट सॉल्विंग उसमें की हुई है, वैसे रेगुलर डाउट सॉल्विंग भी होती है, टीचर से डायरेक्ट इंटरेक्शंस, उसके अलावा आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस, ये सारी चीजें आपको स्मार्ट कोर्स पर अवेलेबल है। Make sure you check that out. अगर उसके अलावा आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप एप्लीकेशन को चेक कर सकते हैं, बहुत सारा मटेरियल वहां पर अवेलेबल है। सो आज के सेशन को हम शुरू करते हैं। आप जैसा कि आप सबसे पहले पीछे यहां पर लिखा हुआ देख पा रहे हैं कि gandhi in india, हमें सबसे पहले समझना है कि भारत में जब gandhi जी आए तो उन्होंने शुरुआती जो गतिविधियां रही वो क्या हुई। तो उसके लिए थोड़ा सा बैकग्राउंड क्रिएट करते हैं, लेकिन बैकग्राउंड के नाम पर मैंने एक पूरा का पूरा टॉपिक ऑलरेडी करवा दिया है, राइट। उस पूरे टॉपिक में हमने देखा था कि किस तरह gandhi जी का साउथ अफ्रीका में पहले मॉडरेट फेज रहा और फिर उन्होंने पैसिव रेजिस्टेंस किया, राइट। और वहां पर आपको बताना है कि कौन कौन से कानून थे जो अंग्रेजों ने लागू किए थे, कमेंट में बताएंगे। उसके खिलाफ एक कॉम्प्रोमाइज जो है वो gandhi जी करवाने में कामयाब रहे थे। और by the time Gandhi ji Bharat पहुंचे 1914 के अंत में और 15 की शुरुआत में, gandhi जी का ऑलरेडी बहुत नाम भारत में हो चुका था। क्यों? क्योंकि गोखले साहब भारत में gandhi जी के नाम पर ऑलरेडी जो है वो काफी पब्लिसिटी कर चुके थे। ऑलरेडी वो लोगों को बता चुके थे कि एक मोहनदास करमचंद gandhi नाम का एक एक्टिविस्ट है, एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है, जिसने साउथ अफ्रीका में अंग्रेजों को झुका दिया अपनी विल के आगे, और वो भारत में अब आ रहा है और भारत में भी कुछ ऐसा ही करने जा रहा है। उसकी पर्सनैलिटी ऐसी है, उसका करिश्मा ऐसा है कि वो ज्यादा से ज्यादा लोगों को अब साथ में जोड़ेगा, जो कि उस समय की डिमांड थी, क्योंकि होम रूल एजिटेशन उस समय चल रहा था। प्लस मॉडरेट्स अब धीरे धीरे पैसिव रेजिस्टेंस की तरफ मूव कर रहे थे और जनता को जोड़ा जाना चाहिए साथ में, ये मत अब धीरे धीरे डेवलप हो रहा था कांग्रेस और अन्य जितने भी पॉलिटिकल ग्रुप्स हैं उनमें। सो ये इस बैकग्राउंड में gandhi जी भारत आते हैं और भारत आकर क्या क्या वो देखते हैं, आइए आज हम उन्हीं सब चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहला ही पॉइंट देखिए, सबसे पहले पॉइंट में क्या लिखा हुआ है यहाँ पे कि Gandhi ji return to India in January 1915, जनवरी 1915 में भारत आए, ठीक है। His efforts in South Africa were well known not only among the educated but also among the masses, यानी कि केवल एजुकेटेड भारतीयों को ही नहीं लेकिन भारत की जनता तक भी खबर पहुंच गई थी gandhi जी की, क्योंकि gandhi जी जब भारत आए और जब उन्होंने कुंभ का मेला अटेंड किया तो हरिद्वार में उनके दर्शन के लिए हजारों पे भीड़ जो है वो उमड़ आई। So Gandhi ji was already very popular, और जब वो बॉम्बे में लैंड किए थे तब भी उनके स्वागत के लिए बहुत बड़ी संख्या में भीड़ जो है वो जुट गई थी वहां पे। सो gandhi जी भारत में आने से पहले ही एक सेलिब्रिटी बन चुके थे। नेक्स्ट चीज, he decided to tour the country the next 1 year and see for himself the condition of the masses. Bharat में आए gandhi जी, गोखले साहब ने बोला कि आइए अब शुरू करते हैं हमारा मूवमेंट, लेकिन gandhi जी ने बोला कि नहीं, मैं पहले जो भी सिचुएशंस है उसको खुद से जांचना चाहूंगा। That means Gandhi ji ने कहा कि मैं एक साल पहले खुद टूर करूंगा पूरे भारत का भ्रमण करूंगा और देखूंगा भारत की समस्याओं को, लोगों से मिलकर भारत की ये जो समस्याएं हैं इनके जड़ में जाकर देखूंगा कि रूट कॉजेज क्या क्या हैं, उसके बाद मैं कुछ करने के लायक हूं। सो that means ये gandhi जी की बेसिक प्रिंसिपल था या थ्योरी मान लीजिए कि किसी भी समस्या का अगर उन्हें समाधान करना है तो पहले उसकी जड़ जानना वो सही समझते थे। तो भारत का भ्रमण करा उन्होंने पहले एक साल, जगह जगह भारत में वो गए और लोगों से मिले और जो बेसिक रूट कॉज हैं समस्याओं के उनको जानने की कोशिश की गई gandhi जी द्वारा।
ठीक है। उसके अलावा he also decided not to take any position on any political matter for at least 1 year। उन्होंने कहा कि लगभग एक साल तक मैं किसी भी पॉलिटिकल मैटर को अटेंड नहीं करूंगा, गोखले साहब को क्लियर किया ये। फिर उसके बाद 1916 में जाकर आप मुझे बताएंगे कि किस यूनिवर्सिटी के उद्घाटन, किस शहर में गांधी जी ने पहली स्पीच दी थी अपनी पब्लिकली, बड़ी लेवल पर स्पीच दी थी कांग्रेस के मंच से, और जहां पर उन्होंने कांग्रेस जो कर रही थी और जो उस समय भीड़ इकट्ठा थी उसको काफी जो है वो खरी खोटी सुनाई थी, राइट। तो अभी उसको मैं नहीं इस टॉपिक में डिस्कस करूंगा, आगे आने वाले टॉपिक में वो स्पीच के बारे में आएगा, लेकिन अगर आप जानते हैं तो स्पीच के बारे में ज़रूर कमेंट डालिएगा, नेक्स्ट सेशन में मैं कवर कर दूंगा उस आंसर को, अगर आप नहीं दे पाएंगे उस आंसर को, राइट। सो 1916 में गांधी जी की एक फेमस स्पीच थी, उस स्पीच में उन्होंने सबको खरी खोटी सुनाई थी, मुस्लिम लीग को भी, कांग्रेस को भी, मॉडरेट्स को भी, एक्सट्रीमिस्ट को भी, रेवोल्यूशनिस्ट को भी, सबको, जितने भी उस समय पॉलिटिकल शक्तियां भारत में एक्टिव थी सबको जो है वो क्रिटिसाइज किया था गांधी जी ने, और सबको सत्याग्रह फॉलो करने के लिए आग्रह किया था, राइट। तो आज हम वही देखेंगे कि क्यों गांधी जी चाहते थे कि पॉलिटिकल अगर मूवमेंट हो भारत में तो केवल सत्याग्रह के माध्यम से हो, उसी चीज को आज हम समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखिएगा, he was convinced about the limitation of moderate politics and was also not in favour of home rule agitation which was becoming popular at that time. 1914-15 मैंने आपको बोला ना, होम रूल मूवमेंट जो है वो धीरे धीरे बहुत पॉपुलर हुआ, गांधी जी उसके सपोर्ट में नहीं थे। प्लस जो मॉडरेट्स की पॉलिटिक्स थी, Morley Minto reforms, right, Gandhi ji उसके सपोर्ट में भी नहीं थे। गांधी जी को खबर पहुंची थी कि सूरत में स्प्लिट हुआ है कांग्रेस का, तो गांधी जी को ये सारी बातें पता थी। उनको पता था कि मॉडरेट होने से कुछ भी नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया ना, गांधी जी खुद भी जो है वो एक मॉडरेट फेज से गुजरे थे। 1894 से 1906 तक गांधी जी खुद एक मॉडरेट फेज से गुजरे थे, इसलिए वो भली भांति जानते थे कि मॉडरेट रहकर कुछ नहीं बनेगा। दूसरी चीज, जो होम रूल मूवमेंट था उससे भी गांधी जी भली भांति जानते थे कि जो होम रूल मूवमेंट है ये भी एक बहुत थोड़ा सा, बहुत मार्जिनली सा मॉडिफाइड रूप है किसका, मॉडरेट्स का। ये पूरी तरीके से एक पैसिव रेजिस्टेंस नहीं है, क्योंकि जब आप पैसिव रेजिस्टेंस करते हैं तो आप अपनी गिरफ्तारियां देते हैं, राइट। आप अपने आप को गिल्टी बोलते हैं कि हमने आपके कानून तोड़े हैं, बोलिए आप सजा देंगे, दीजिए सजा, क्या करेंगे, राइट। ये रवैया होता है पैसिव रेजिस्टेंस का, जो गांधीयन पैसिव रेजिस्टेंस था, जिसका एग्जाम्पल हमें देखने को मिला कहां पर, साउथ अफ्रीका में। ऑलरेडी गांधी जी इस चीज का एग्जाम्पल जो है वो सेट करके आ गए थे भारत में कि जो पैसिव रेजिस्टेंस होगा उसमें हम अपनी गिरफ्तारियां देंगे, हम जेल भरेंगे, हम अंग्रेजी सरकार पर प्रेशर डालेंगे कि आप कितने लोगों को अरेस्ट कर सकते हैं कीजिए, आप ही के प्रशासन पर प्रेशर डलेगा उस चीज से, और वहां से कमजोरियां जो है वो उभर कर आएंगी प्रशासन की, और उन कमजोरियों को हम एक्सप्लॉइट करेंगे।
ठीक है। सो होम रूल एजिटेशन भी ऐसा नहीं कर रहा था। क्यों? क्योंकि जहां जहां पर होम रूल एजिटेशन पर रोक लगाई ना सरकार ने, अंग्रेजी सरकार ने, वहां वहां पर जो एजिटेटर्स हैं वो पीछे हट गए। That means अगर सेंट्रल प्रोविंस में जाने से मना कर दिया गया एनी बेसेंट को, तो वो नहीं गई सेंट्रल प्रोविंस। अगर पंजाब और दिल्ली या यूनाइटेड प्रोविंस जाने से मना कर दिया गया बाल गंगाधर तिलक को, तो वो नहीं गए। भले ही उन्होंने प्रोटेस्ट किया हो, लेकिन उन्होंने कानून नहीं तोड़ा, यानी कि उन्होंने सहविनय अवज्ञा नहीं की। gandhi जी का मेथड क्या था कि हमें कानून तोड़ना है, अगर अंग्रेजी सरकार को जेल में डालना है तो डालिए, कंसीक्वेंसेस हम बाद में देखेंगे। This was the रवैया of Gandhi ji and that was the core difference between home rule movement and Gandhian ideology of mass agitation और let's say satyagraha. ठीक है। सो नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। सो दोनों को उन्होंने नकारा gandhi जी ने, किसको? मॉडरेट्स को भी और होम रूल एजिटेशन को भी। नेक्स्ट चीज देखिएगा, he thought that it was not the best time to agitate for home rule when Britain was in the middle of a war. अब यहां पर gandhi जी को आगे आने वाले कई इतिहासकारों की जो पुश्ते हैं उन्होंने क्रिटिसाइज किया कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान gandhi जी ने अंग्रेजों का साथ दिया था। gandhi जी ने सबको बोला था कि इस समय अंग्रेजों को सपोर्ट करो। ऐसा क्यों? अगर gandhi जी अंग्रेजों के खिलाफ थे, अगर वो स्वराज स्वशासन चाहते थे, तो वो अंग्रेजों का सपोर्ट पहले विश्व युद्ध में क्यों कर रहे थे? क्यों वो सबको कह रहे थे कि इस समय होम रूल मूवमेंट करने का समय नहीं है, इस समय अंग्रेजों का सपोर्ट करना चाहिए? ऐसा इसीलिए है क्योंकि साउथ अफ्रीका में gandhi जी ने काफी क्लोजली काम किया था लॉर्ड हार्डिंग के साथ, जब फाइनली उन्होंने क्या प्रोड्यूस किया था एक वहां पर कॉम्प्रोमाइज। और gandhi जी साउथ अफ्रीका में रहते हुए काफी क्लोज कॉरेस्पॉन्डेंस में थे किसके? ब्रिटिश पार्लियामेंट के। That means Gandhi ji के काफी अच्छे रिलेशंस थे अंग्रेजी अफसरों से, और gandhi जी उन रिलेशंस का इस्तेमाल भारत में अपने एजिटेशन को बिल्ड करने के लिए करना चाहते थे। और gandhi जी को मालूम था कि अभी जनता मास एजिटेशन के लिए तैयार नहीं है बिल्कुल भी, इसीलिए अंग्रेजों से पंगा जो है वो अभी क्यों ले हम, जबकि हम उनके साथ रिलेशन बना के उस चीज का हम फायदा उठा सकते हैं, फिर हम धीरे धीरे भीड़ को इकट्ठा कर सकते हैं, उसके बाद हम नॉन कोऑपरेट करेंगे, उसके बाद हम खुल के विरोध करेंगे अंग्रेजी सरकार का। लेकिन इस समय जब वो अंग्रेजी सरकार युद्ध में उलझी हुई है तो हमें और उस पर प्रेशर नहीं डालना चाहिए, क्योंकि जितना हम उस पर अभी प्रेशर डालेंगे, जब वो युद्ध से सुलझेंगे वो वापस हम पे फिर से दबाव डालेंगे।
ये gandhi जी की स्ट्रेटेजी थी, मतलब ये थ्योरी थी gandhi जी की इस चीज के पीछे, ये बोलने के पीछे कि हमें अंग्रेजों का सपोर्ट करना चाहिए। लेकिन भविष्य में हुआ क्या था, रॉलेट एक्ट आया था, राइट, उसके अलावा हंटर कमेटी बैठी थी, that means अंग्रेजों ने कोई रियायत नहीं बरती थी। और अगर मॉन्टेगू कैम्सफोर्ड रिफॉर्म्स आया भी था तो वो भी केवल कहने भर की शक्ति थी, रियल पावर जो है वो भारतीयों को नहीं मिली थी। सो that means Gandhi ji का ऐसा मानना कि अंग्रेजी सरकार युद्ध के बाद थोड़े फेवर्स करेगी हमारे, वो gandhi जी की जो है वो एक आप कह सकते हैं कि कुछ हद तक उनकी कैलकुलेशन वहां पर गलत बैठ गई, ठीक है। लेकिन आगे आने वाले सेशंस में मैं स्पेसिफिकली इन्हीं सब चीज़ों को थोड़ा, जब मैंने आपको बोला ना मेंस ओरिएंटेड, और जब हम थोड़ा सा माइक्रो एनालिसिस करेंगे तब मैं इन सारी चीज़ों को डीप में समझाऊंगा। लेकिन अभी तक हमें केवल ये समझना है कि उनकी मिसकैलकुलेशन हम मान सकते हैं, gandhi जी की मिसकैलकुलेशन थी कि अंग्रेज उनकी सहायता करेंगे और यानी कि अंग्रेज भारतीयों के लिए अच्छे कानून लेकर आएंगे, जो कि नहीं लाए वो, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखिएगा, He was convinced that the only technique capable of meeting the nationalist aims was a non-violent satyagraha. Next is, he also said that he would join no political organization unless it too accepted the creed of non-violent satyagraha. अब कहने का मतलब यह कि gandhi जी ने एक स्टेटमेंट दी कि मेरी उम्र हो गई है 50 साल, ठीक है। gandhi जी ने इस तरह पुट किया कि मेरी उम्र 50 साल हो गई है, मैं अपनी उम्र के ऐसे मुकाम पर हूं इस समय कि मेरा दिमाग आप मेरे पॉइंट ऑफ व्यूज, मेरे परसेप्शंस आप नहीं बदल सकते। अगर बहुत ही कोई अचरज करने वाली बात होगी ना, कोई बहुत ही जेन्युइन जीनियस आइडिया होगा, वो हो सकता है कि मेरे जो है वो मेरा जो माइंड सेट हो चुका है उसको बदले। अदरवाइज मैंने जो ट्राई और टेस्ट कर लिया है ना सत्याग्रह को, वही मेरे हिसाब से बेस्ट है, भारत के लिए भी वही बेस्ट रहेगा। और मैं अपना माइंड जो है वो सेट कर चुका हूं, इससे मैं नहीं हटूंगा। नॉन वायलेंस और सत्याग्रह से ही हमें आजादी मिलेगी। आजादी तो हमें लड़ झगड़ कर भी मिल सकती है, आजादी हमें मॉडरेट तरीके से भी मिल सकती है, लेकिन जो सही में आजादी है, जो कैपिटलिज्म की गुलामी से जो आजादी है, वो हमें किससे मिलेगी? सत्याग्रह से मिलेगी और नॉन वायलेंस से मिलेगी। जो हमें इस कम्युनल राइट्स, जो हिंदू मुस्लिम भेदभाव है, जो दलितों को पिछाड़ के रखा गया है, उसके अलावा जो सोसाइटी में ये जो इकोनॉमिक डिफरेंस है इतना बड़ा, इन सब से, इन सारी कुरीतियों से आज़ादी चाहिए। केवल अंग्रेजों के शासन से आज़ादी नहीं चाहिए। जो भारत में कुरीतियां हैं, जो भारत के रेवेन्यू और एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम में जो कमियां हैं, जो कि native to the Indians, right, जो कि नेटिव है भारतीयों के लिए, जो भारत की सोसाइटी की समस्या है, उनका इरेडिकेशन भी जरूरी है। That means सत्याग्रह करते जाना है, कंस्ट्रक्टिव वर्क्स करते जाना है, भारत की पहले सोसाइटी को अपलिफ्ट करना है, अपने आप आजादी मिल जाएगी। पहले खुद की जो बंदिशें हैं, हमारी सोसाइटी की जो बंदिशें हैं, हम उससे आजाद हो जाएं, उसके बाद अंग्रेजों से तो हमें आजादी मिल ही जाएगी। ये आइडियोलॉजी थी gandhi जी की।
ठीक है। सो gandhi जी कह रहे थे मेरा माइंड सेट है, that means मैं किसी को सपोर्ट नहीं करूंगा। अगर कोई मेरे साथ जुड़ना चाहता है या अगर कोई चाहता है कि मैं उसके साथ जुड़ूं तो उन्हें सत्याग्रह अडॉप्ट करना पड़ेगा, ठीक है। That means अगर कांग्रेस चाहती है gandhi जी का साथ तो उन्हें गांधीयन आइडियोलॉजी को फॉलो करना पड़ेगा, राइट। अगर किसी भी संगठन, किसी भी वर्ग को gandhi जी का साथ चाहिए तो उन्हें नॉन वायलेंस और सत्याग्रह के रास्ते पर चलना पड़ेगा, तभी gandhi जी सपोर्ट करेंगे, अदरवाइज वो उनकी आइडियोलॉजीज को पूरी तरह कंडेम करते हैं। gandhi जी का माइंड सेट हो चुका था। gandhi जी बहुत पढ़े लिखे व्यक्ति थे और ठीक ठाक एक्सपीरियंस था उनको, ठीक है, अंग्रेजों से डील करने का भी, और उन्होंने, मैंने आपको बताया ना, मॉडरेट फेज से भी गुजरे, फिर एक्सट्रीमिस्ट फेज से भी गुजरे। एक बार ऑलरेडी वो जीत एस्टेब्लिश कर चुके थे साउथ अफ्रीका में, भारत में आए तो उनका माइंड काफी क्लियर था कि हमें ऐसा ही करना है और युद्ध विराम युद्ध यानी कि स्ट्रगल ट्रू स्ट्रगल की नीति को अपनाना है हमें, और धीरे धीरे हमें आज़ादी ऑटोमेटिकली मिली जाएगी। साथ में हमें कंस्ट्रक्टिव वर्क करते जाना है, हमें सोसाइटी को अपलिफ्ट करते जाना है, और एक साइड हमें सोसाइटी को अपलिफ्ट करते जाना है, दूसरी साइड हमें अंग्रेजी एडमिनिस्ट्रेशन को फोकस, अंग्रेजी एडमिनिस्ट्रेशन को कंसंट्रेट करते जाना है एक जगह पर, और उसको विवश करना है कि हमें ज्यादा से ज्यादा वो liberty, civil liberty, social liberty, economical liberty, ये सब प्रोवाइड करता रहे, ठीक है। This was the struggle to struggle. Truce के समय में हमें कंस्ट्रक्टिव वर्क करना है, फिर हमें उन्हीं सब मासेस का यूज करके स्ट्रगल करना है, अंग्रेजों से निकालने हैं, ज्यादा से ज्यादा गेन्स करने हैं उनसे, राइट। फिर हमें ट्रूस पीरियड में फिर से कंस्ट्रक्टिव वर्क करना है। सो वो स्ट्रगल ट्रू स्ट्रगल क्या है हम ऑलरेडी एस्टेब्लिश कर चुके हैं पिछले सेशंस में। यहां पर हमने देखा कि gandhi जी का क्या स्टैंड है, और अब हम देखते हैं जो हमें यहां पर इवेंट्स देखने को मिले, राइट, कहां कहां पर gandhi जी ने सत्याग्रह को प्रैक्टिस किया भारत में। सो सबसे पहले आप देख पा रहे हैं champaran satyagraha 1917 का, जो कि भारत में पहला सिविल डिसोबीडियंस था, ठीक है। इसका मतलब यह नहीं है कि सिविल डिसोबीडियंस पहले नहीं हुआ था। स्वदेशी मूवमेंट में बॉयकॉट जो किया गया है वहां पर भी तो सिविल डिसोबे किया गया, कानूनों को मानने से मना करा उन्होंने, लेकिन सिविल डिसोबे जो है वो बड़े लेवल पर नहीं किया। मैंने आपको बोला ना, एनी बेसेंट को जब रोका गया जाने से तो वो मान गई, बाल गंगाधर तिलक को जो रोका गया जाने से तो वो मान गए, ठीक है। जब भारत से डिपोर्ट किया गया लाला लाजपत राय को तो वो तुरंत आराम से जो है वो बोट में बैठ गए, उन्होंने डिसोबे नहीं किया। gandhi जी का यहां पर मानना क्या था कि आप हमें जेल में डालिए, ये डिफरेंस है मॉडरेट्स और उसके बाद जो एक्सट्रीमिस्ट या जो स्वदेशी रहे या उसके अलावा जो होम रूल मूवमेंट के सदस्य रहे, वो सब जेल में जाने से, ऐसा नहीं है कि वो डरते थे, लेकिन उनकी स्ट्रेटजी नहीं थी कि हम जेल में जाए। क्यों? क्योंकि अगर नेता ही जेल में चला गया तो मूवमेंट लीडरलेस हो जाएगी। जैसा कि हमें मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के बाद देखने को मिला, जब जेल में डाल दिया गया था बीजी तिलक को और बाकी सब जो है वो एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स खत्म हो गए थे, तो कैसे यूथ जो है वो उसने वॉयलेंस को रिजोर्ट कर लिया था। वो सारा टॉपिक आप हमने पढ़ लिया, राइट। अगर आपने वो टॉपिक्स नहीं पढ़े हैं तो जाके पीछे जरूर देखिए, प्लेलिस्ट में आपको सारे सेशंस मिल जाएंगे, एक एक करके देखिए उन्हें। बहुत बढ़िया तरीके से मैंने कनेक्ट करने की कोशिश करी है। अगर आपको बढ़िया लगे तो कमेंट जरूर डालिएगा, बताइएगा जरूर कि कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका मेरे साथ पढ़ने का, राइट। खैर, सो जैसा कि मैंने कहा कि लीडरलेस हो जाएगा मूवमेंट, इसीलिए जेल में जाने से बच रहे थे अभी तक नेता। लेकिन gandhi जी अपनी टीम ही इसी तरह प्रिपेयर कर रहे थे कि अगर मैं जेल में चले जाऊं तो मेरे जो सत्याग्रही हैं वो मूवमेंट को चलाते रहें, राइट। gandhi जी ये नहीं बोल रहे थे कि मैं ही सुप्रीम अथॉरिटी हूं, नहीं, gandhi जी अपने नीचे उनके नीचे जितने भी उनके सपोर्टर्स थे उन सबको इस तरह gandhi जी ने ट्रेन किया था टॉल्सॉय फार्म से ही, राइट। टॉल्सॉय फार्म से ही ट्रेन करते हुए आ रहे थे और फिर भारत में उस फार्म को मूव किया। तुरंत आप कमेंट में बताएंगे कि भारत में आके gandhi जी ने टॉल्सॉय फार्म की जगह कहां पर भारत में पहली बार जो है वो अपना आश्रम बनाया, राइट, किस जगह पर वो आश्रम बनाया और फिर उस आश्रम को दूसरी जगह कहां पर मूव किया, दोनों चीजें आप मुझे कमेंट में मेंशन करेंगे, ठीक है। सो that means ये कि जो gandhi जी के सत्याग्रही थे टॉल्सॉय फार्म में उनके साथ थे, वो भारत आए gandhi जी के साथ और वहीं gandhi जी के साथ उनके आश्रम में रह रहे थे। और अगर gandhi जी जेल में चले जाएं तो उनके साथ ही मूवमेंट को चला सकते हैं, gandhi जी को पूरा भरोसा था। That means movement कभी भी लीडरलेस नहीं होगी, क्योंकि आप ही लीडर हैं। gandhi जी का ये सीन था, मतलब gandhi जी ऐसे प्रिपेयर कर रहे थे अपनी पूरी मूवमेंट को कि हर एक लेवल पर लीडर्स अवेलेबल हों, कभी भी मूवमेंट लीडरलेस हो ही ना। और जहां पर लीडर होता है वहां पर डायरेक्शंस चेंज होने में समय नहीं लगता। इसीलिए gandhi जी ने बोला कि ये gandhi जी की आइडियोलॉजी थी कि हम मेरा जो ये सत्याग्रह है ये किसी एक व्यक्ति विशेष का नहीं है, ये सबका है, राइट। That means अगर मैं कल को ना रहूं तो आप सत्याग्रह मेरा चलाते रहिए, आप सत्याग्रह चलाते रहिए, मेरा नहीं है, राइट। आप सत्याग्रह को चलाते रहिए, अगर आप नहीं होंगे तो आपकी जगह कोई और सत्याग्रह चलाएगा। Ideas never die, right, ideas are bullet proof, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखिएगा, अब हम देखते हैं champaran satyagraha में क्या हुआ, ठीक है, जो कि पहला सिविल डिसोबीडियंस कहलाया गया। 1917 में घटना घटी। देखिए पहला पॉइंट है, Gandhi was requested by Rajkumar Shukla, a local man, to look into the problems of farmers in context of indigo planters of Champaran in Bihar. अब मैं आपको पूरा किस्सा सुनाता हूं क्या है। gandhi जी एक साल जो है वो भारत में टूर लगा रहे थे। राजकुमार शुक्ल जी को पता था कि gandhi जी जो है वो एक ऐसी पर्सनैलिटी हैं जो अंग्रेजों के साथ डायरेक्ट टक्कर ले सकते हैं। और gandhi जी का पर्सोना कैसा डेवलप हो रखा था, यानी कि gandhi जी के बारे में क्या पता था लोगों को भारत में, यह पता था कि एक ऐसा लीडर है जो कि जो कि ग्रामीणों के लिए काम कर रहा है, ये एक ऐसा लीडर है जो कि मजदूरों के लिए काम कर रहा है, ये एक ऐसा लीडर है जो प्लांटेशन वर्कर्स, जो कि बिल्कुल पीजेंट्री है, लोअर तबके जो लोग हैं उनके लिए काम कर रहा है ये। और जबकि कांग्रेस के लिए क्या बना हुआ था कि कांग्रेस जो है वो एलीट लोगों के लिए काम करती है, कांग्रेस जो है वो इंडस्ट्रियलिस्ट लोगों के लिए काम कर रही है। कांग्रेस को लेकर अभी भी ये भ्रांति जो है वो लोगों के मन में थी। gandhi जी को लेकर ये आइडिया था लोगों के दिमाग में कि ये लोगों के लिए काम करने वाला व्यक्ति है, तो इसीलिए राजकुमार शुक्ल जगह जगह gandhi जी का पीछा कर रहे थे, जहां जहां gandhi जी जा रहे थे। फिर फाइनली उनको gandhi जी को उन्होंने बताया कि देखिए Champaran में जो नील की खेती करने वाले जो मजदूर है ना, उनको अंग्रेजी सरकार कह रही है कि तुम्हारी भूमि पर 3/20, तुम्हारी जो टोटल भूमि है ना उसके 3/20 यानी 3/20, यानी अगर तुम्हारी भूमि के 20 हिस्से बांट दिए जाएं तो उसमें से जो 3 हिस्से होंगे ना, उन 3 हिस्सों पर तुम्हें नील की खेती करनी है और वो नील जितना भी निकलेगा वो हमें दिया जाएगा, आपको उसका एक रुपया नहीं मिलेगा। ठीक है, इस चीज को क्या कहा जाता है यहां पर आप स्टेटमेंट में पढ़ सकते हैं, जैसे कि मैंने यहां लिखा है, The European planters had been forcing the peasants to grow indigo on 3/20th part of the total land called तीन कठिया सिस्टम। इसको कहा गया तीन कठिया सिस्टम की आपकी भूमि के 20 हिस्से अगर आप कर दें, उसमें से 3 हिस्सों में से, राइट, 3/20, अगर कोई मैथमेटिक्स के स्टूडेंट है तो वो फ्रैक्शन को समझ रहे होंगे कि जो नीचे है, right, that is the base unit और 3 जो है वो रिजल्ट है। सो 3/20, 20 में से 3 हिस्से जो है वो आपके क्या करना है, आपको नील उगाना है और वो पूरा का पूरा अंग्रेजी सरकार को जाएगा। तो भारतीय कर रहे थे वो प्लांटेशन, कोई दिक्कत नहीं है, नील बना रहे थे और कपड़ों को नीला रंगा जा रहा था। समस्या कहां हुई? समस्या यहां हुई कि विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी में जो, अब जब भी युद्ध होता है ना तो मार्केट में बहुत जोर के उतार चढ़ाव होते हैं। ठीक है, कुछ ऐसी चीजें हैं जो बनना बिल्कुल बंद हो जाती हैं, कुछ ऐसी चीजें हैं जिनके बनने में बहुत ज्यादा बूम आ जाता है। That means industrialisation के फील्ड में, यानी कि वॉर जो है वो इकोनॉमी के लिए कई जगहों पर खराब भी होता है और कई जगहों पर इंडस्ट्रीज के लिए बेटर होता है, क्योंकि स्टील इंडस्ट्रीज या मेटल वर्क्स जो है वो बूम कर जाते हैं वॉर के समय, क्योंकि बहुत सारे हथियार बनाने होते हैं, गोला बारूद बनाने होते हैं, बंदूकों के लिए शेल्स बनाने होते हैं, गोलियों के लिए शेल्स बनाने होते हैं, राइट। सो जो स्टील इंडस्ट्री है, जो मेटल इंडस्ट्री है, वो बूम कर जाती है। उसके अलावा कई सारी और वॉर में बहुत सारी टेक्नोलॉजी पर जो है वो इन्वेस्ट किया जाता है, क्योंकि युद्ध जीतने के लिए आपको टेक्निकली एडवांस होना पड़ेगा, तो R&D बहुत होता है। That means बहुत रिसर्च में पैसा लगाया जाता है युद्ध के दौरान। ये हमें बड़े विश्व युद्धों से एविडेंसेस मिले हैं, है ना। प्रथम विश्व युद्ध और सेकंड विश्व युद्ध को जीतने के लिए बहुत रिसर्च हुई है, राइट। सो उन रिसर्च होने की वजह से बहुत सारे जो है वो नए नए इंडस्ट्रियल फील्ड्स जो है वो डेवलप हुए। उनमें से डाई मेकिंग भी एक जो है वो प्रोसेस डेवलप हुआ, यानी कि आर्टिफिशियली रंग बनाना।
तो जो जर्मन इंजीनियर्स हैं उन्होंने जो नील की खेती भारत और साउथ ईस्ट एशिया में जो हो रही थी, और यहां से जो नील लाया जा रहा था अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी, फिर उसके बाद ब्रिटिश क्राउन ने अपने कंट्रोल में जब ले लिया पूरे के पूरे ट्रेड को, हमने वो सारी चीजें पढ़ी हैं, अगर आपने नहीं पढ़ी तो प्रीवियस सेशंस में जरूर कंसल्ट कीजिएगा, राइट। सो ब्रिटिश क्राउन ने जब पूरा का पूरा खेती अपने कंट्रोल में ले ली तो नील जितना भी साउथ ईस्ट एशिया से प्रोड्यूस हो रहा था ना, वो सब यूरोप अगर जा रहा है तो अंग्रेजों के हाथ से जा रहा है। That means first hand profit किसको होगा? अंग्रेजों को होगा। अगर उसकी जगह एक सिंथेटिक डाई जर्मनी में बन जाए तो अंग्रेजों का नील का पूरा का पूरा बिजनेस ठप, क्योंकि सिंथेटिक डाई क्या बनेगी फैक्ट्री में, नील की खेती होगी मौसमी, उसमें लगेगा समय, उसको बनाने में भी समय लगेगा, उसको ट्रांसपोर्ट करने में भी समय लगेगा। वहां पर जर्मनी के जर्मनी में बन जाएगी एक छोटी सी मिल में, जितना प्रोडक्शन होगा यहां पर हजारों एकड़ में नहीं हो पाएगा। That means without, मतलब ज्यादा समय गवाए बिना ही लोगों ने तुरंत जो है वो जर्मनी से डाई इंपोर्ट करना शुरू कर दिया। अंग्रेजों का नील का बिजनेस हो गया ठप। सो जो चंपारण के जो मजदूर थे उनको जो 3 कठिया यानी कि उनकी 20 भागों की जो भूमि है उसमें से 3 भागों पे जो उनको नील उगाना पड़ रहा था, उससे जो कमाई हो रही थी अंग्रेजों को, वो कमाई हो गई बंद। अब कमाई हो गई अगर बंद तो वो जो रेवेन्यू की स्ट्रीम थी, जो रेवेन्यू बन रहा था अंग्रेजों को, उसको कहीं तो मैनेज करना था। वो मैनेज करने के लिए उन्होंने मजदूरों पर इलीगल और जरूरत से ज्यादा जो है वो टैक्स डालना शुरू कर दिया, और बहुत ज्यादा जो है वो उनसे टैक्स बटोरना, बहुत ज्यादा जो है वो उनसे ड्यूज बटोरना शुरू कर दिया। ये थी समस्या चंपारण की, ठीक है, कि लोगों से अवैध तौर पे और जरूरत से ज्यादा बटोरा जा रहा था टैक्स, क्योंकि नील की खेती हो गई थी कम या बंद हो गई थी और उससे अंग्रेजी सरकार को बहुत घाटा हो रहा था। युद्ध का समय चल रहा था, अंग्रेजी सरकार को पैसे चाहिए थे, उन्हें तो बहाना चाहिए था ज्यादा से ज्यादा पैसा कहीं ना कहीं से निकले। वहां से जर्मनी जो है वो जो इंडस्ट्रियल डाई है उसको बेच बेच के पैसे कमाए जा रहा था बहुत ज्यादा। अगर वो नील बना ले रहे हैं अगर डाई में, तो लाल पीला हर रंग बना ले रहे होंगे, right, industrially. So that means अब वहां पर जर्मनी की इकोनॉमी धीरे धीरे बूम करने लगी, ब्रिटेन के लिए खतरा था, तो उन्होंने भारत पर उल्टे सीधे जो है वो टैक्स लगाने शुरू करे। और उसी का एग्जाम्पल था कि एक चंपारण के जो खेतीहर हैं, राइट, जो चंपारण के कृषक हैं, उन पर क्या लगाया गया, जरूरत से ज्यादा टैक्स। अब वही मामला जो है वो गांधी जी को राम कुमार शुक्ल ने समझाया और बोला कि आप आइए और इन्वेस्टिगेट कीजिए, क्योंकि अंग्रेजी सरकार जो है वो बहुत कागजी कार्रवाई झाड़ती है, ठीक है। अगर आप वकील हैं और आप कागजी कार्रवाई करने में माहिर हैं, अगर आप आके इन्वेस्टिगेट करेंगे और एक थॉरो जो है वो रिपोर्ट तैयार करेंगे और फिर वो रिपोर्ट अगर अंग्रेजी सरकार को दिखाएंगे तो वो विवश हो जाएंगे कुछ ना कुछ फैसला लेने में, ठीक है। यानी कि अगर आप एक बहुत सटीक तरीके से, एक डिप्लोमेटिक अगर आप तरीके से एक प्रॉपर सरकारी रिपोर्ट टाइप अगर आप प्रिपेयर करेंगे तो उसके लिए कुछ ना कुछ फैसला लेने के लिए विवश हो जाएगी अंग्रेजी सरकार।
ठीक है, तो वैसा ही gandhi जी ने किया। आइए देखते हैं कैसे। पहला पॉइंट देखिएगा, when towards the end of 19th century German synthetic dyes, ये पॉइंट मैंने आपको समझा दिया, right. German synthetic dyes replaced indigo, indigo यानी कि नील। The European planters demanded high rents and illegal dues from the peasants in order to maximize their profits before the peasants could shift to the other crops, right? अब यहां पर एक अदर क्रॉप्स वाला फंडा भी था कि अगर नील नहीं उगाना है तो कुछ और उगा लेते हैं, ठीक है। तो यहां पर कुछ और उगा ले उससे पहले ही कृषक अगर कुछ और उगाएंगे तब जाकर तो मुनाफा होगा ना। कुछ और उगाने से पहले ही अंग्रेजी सरकार उन पर प्रेशर डालने लगी कि जो बाकी के हिस्से से प्रोड्यूस हो रहा है उसमें से टैक्स निकाल के दो हमें, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखिएगा, Gandhi joined by Rajendra Prasad, Mazharul Haq, Mahadev Desai, Narhari Parekh and J.B. Kripalani reached Champaran to probe into the matter. The authorities ordered him to leave the area at once, right? Gandhi ji, इनमें से कुछ नेता जो मैंने आपको नाम बताया, इनमें से कुछ नेता जो है वो बिहार के थे, कुछ गुजरात से थे, लाइक कृपलानी साहब, राजेंद्र प्रसाद साहब, ये पुराने, ये इन्हीं सब मूवमेंट से धीरे धीरे ये gandhi जी के साथ जुड़े हैं और आगे बड़े लीडर्स बने भी हैं, ठीक है। तो gandhi जी को इनवाइट किया गया, gandhi जी गए वहां पर, gandhi जी के साथी भी गए, और जो वहां का कमिश्नर था उसने तुरंत मना कर दिया gandhi जी को कि नहीं, आप जो है वो नहीं आ सकते यहाँ पे, ठीक है। gandhi जी ने बोला, बिल्कुल खुले मन से बोला कि देखिए मैं जा रहा हूं, मैं इन्वेस्टिगेट करूंगा, अगर आपको लगता है कि मैं किसी तरह के कानून का पालन नहीं कर रहा हूं, आप मुझे अरेस्ट कर सकते हैं, आपके पास अथॉरिटी है। तो gandhi जी ने यहां पर क्या किया, सिविल डिसोबे, कानून मानने से क्या कर दिया, मना कर दिया, राइट। और ये बात जब बाकी सब नेताओं को पता चली, क्योंकि उस समय के जो पॉपुलर नेता है एनी बेसेंट हो गए और बाल गंगाधर तिलक हैं, लाला लाजपत राय हैं, ये सब सिविल डिसोबे नहीं कर रहे थे, राइट। That means गिरफ्तारी देना इनके अभी इनके प्रोसेस में नहीं था। gandhi जी ने बोला कि मुझे गिरफ्तार कर लीजिए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। जब ये बात हायर अथॉरिटीज तक पहुंची तो उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, ये व्यक्ति अभी थ्रेट नहीं है हमारे लिए, राइट। gandhi जी को उतना बड़ा थ्रेट नहीं समझा जा रहा था जितना बड़ा एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक को समझा जा रहा था, इसीलिए gandhi जी को अलाउ कर दिया गया कि आप जो है वो इन्वेस्टिगेट कीजिए। इनफैक्ट अंग्रेजी सरकार ने एक इंक्वायरिंग कमेटी, एक इंक्वायरी कमीशन जो है वो एस्टेब्लिश किया, जिसका मेंबर बनाया gandhi जी को। उस इंक्वायरी कमीशन प्लस भारतीय बहुत सारे नेताओं ने गांव-गांव जाकर लोगों से जो है वो इन्वेस्टिगेट किया, लोगों को इंटेरोगेट किया, लगभग 8000 लोगों की जो है वो टेस्टिमनी इकट्ठी की गई, उसके बेसिस पर रिपोर्ट बनाई और gandhi जी ने वो रिपोर्ट अंग्रेजी सरकार को दी। आइए देखते हैं उस रिपोर्ट में gandhi जी ने क्या सजेशन दिया अंग्रेजी सरकार को, ठीक है। Gandhi defied the order and prefer to face the punishment, ये पॉइंट मैंने आपको बता दिया। gandhi जी ने मना कर दिया कि कोई बात नहीं, मुझे अरेस्ट कर लीजिए।
Finally, the authorities retreated and permitted Gandhi to make an inquiry. The government appointed a committee to go into the matter and nominated Gandhi as a member. Gandhi was able to convince the authorities that the Teen Kathiya system should be abolished. As a compromise with the planters, he agreed that only 25% of money taken should be compensated. अब यहां पर बहुत कंट्रोवर्शियल था, गांधी जी का पहला पॉलिटिकल एक्ट था ये भारत में बड़े लेवल पर, नॉट उतने ज्यादा बड़े लेवल पर, लेकिन स्टिल जो कि डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट में था अंग्रेजी सरकार के साथ, ठीक है। और यहां पर गांधी जी ने क्या बोला, जो गांधी जी ने जो रिपोर्ट प्रिपेयर करी, 8000 लोगों की जो टेस्टिमनी सभी नेताओं ने मिलकर जो इकट्ठा करी थी, ठीक है, उसमें गांधी जी ने कहा कि ये जो तीन कठिया सिस्टम है आपको ये हटाना पड़ेगा, ठीक है, इसका कोई मतलब नहीं है, आउटडेट हो चुका है। प्लस दूसरी चीज ये कि आपने जितना जो है वो लोगों से इकट्ठा किया है ना पैसा, उसका केवल जो इलीगल तरीके से आपने लोगों से इकट्ठा किया उसका केवल 25% आप वापस कर दीजिए। अब बाकी सब नेताओं ने कहा कि गांधी जी आप ये क्या कह रहे हैं, अगर हमने इतना प्रेशर डाल ही दिया इन पे तो आप 25% क्यों मांग रहे हैं, आप 100% वापस क्यों नहीं मांग रहे? तो गांधी जी ने कहा कि देखो बेटा, अंग्रेजी सरकार 25% ही देगी केवल, अगर तुम 50 भी मांगोगे ना तो तुम्हें मारेंगे पीटेंगे जेल में डाल देंगे। अभी हम इतने मजबूत नहीं हुए इनसे कि इनसे डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट करें और एक अपनी डिमांड जो है वो 100% रखें। वो समय आएगा, लेकिन वो समय अभी नहीं है, ठीक है। ये जो तुम्हारे अंदर डर इन्होंने बिठाया हुआ है कि हम अनबीटेबल हैं, ऐसा नहीं है, ये बीटेबल है, इनको हराया जा सकता है, लेकिन एक स्ट्रेटजी के माध्यम से हराया जाएगा ना, ठीक है। आप ऐसा नहीं कि अगर आप सीना चौड़ा करके खड़े हो जाएं कि आइए गोली मारिए तो ये तो मार ही देंगे गोली, ये तो बेशरम है। कई जगह पर हुआ है, मैं आपको एग्जांपल्स दूंगा कि नेताओं ने ऐसे जो है वो सीना चौड़ा कर दिया और उनको तोपों के साथ बांध के उड़ा दिया गया, ठीक है। तो अंग्रेजों ने ये काम भी किए हैं, ऐसी बात नहीं है। That means ये कि अंग्रेजों की शक्ति जो है वो बड़ी थी, ठीक है, इंटिमिडेटिंग थी, लेकिन एक सही स्ट्रेटजी अगर बनाई जाए तो उस शक्ति का उन्हीं के खिलाफ इस्तेमाल किया जा सकता था। वही गांधी जी यहां पर कर रहे थे। गांधी जी ने कहा कि 25% ये देंगे और कुछ समय बाद देखिएगा ये छोड़कर चले जाएंगे यहां से, और वही हुआ भी। 10 साल के भीतर भीतर वो जो सारे प्लांटर्स थे ना वहां पे, जो कि नील की खेती करा रहे थे और वो सब चीजें प्रेशर डाल रहे थे लोगों पर, चंपारण के जितने भी किसान हैं उन पर, वो 10 साल के भीतर भीतर वहां से चले गए और चंपारण के किसान जो हैं वो मुक्त हो गए उनकी कैद से और अपनी खुद की खेती जो है वो करने लगे। So Gandhi ji was right at that moment. 25% मांगना बिल्कुल वाजिब जो है वो डिमांड थी, क्योंकि गांधी जी ने बिल्कुल सही कैलकुलेट किया था कि इस समय अंग्रेजी सरकार केवल 25% के लिए हाँ करेगी, अगर हम 35% भी मांगेंगे ना तुरंत मना कर देंगे, वो जो 25% मिल सकता है वो भी नहीं मिलेगा।
ठीक है, और gandhi जी ने बोला कि ये कुछ समय बाद अपने आप चले जाएंगे, अभी हम 25% मिल जाए, 5-7 साल बाद ये खुद ही चले जाएंगे। और वैसा ही हुआ, कुछ समय बाद वो प्लांटर्स चंपारण से चले ही गए और चंपारण के जो किसान हैं वो मुक्त हो गए। ठीक है, तो that means यहां पर gandhi जी की पहली जीत जो है वो दर्ज हो गई अंग्रेजों के खिलाफ भारत में। लोगों में gandhi जी का कॉन्फिडेंस बढ़ गया और gandhi जी का खुद में भी कॉन्फिडेंस बढ़ गया कि मेरे जो तरीके हैं वो बिल्कुल सही हैं, बिल्कुल कारगर हैं। अब उसके बाद gandhi जी की नजर में आया अहमदाबाद मिल स्ट्राइक आई gandhi जी की नजर में। आइए देखते हैं, जहां पर gandhi जी ने पहली बार भूख हड़ताल का इस्तेमाल किया, हंगर स्ट्राइक की 1918 में। ठीक है, सो पहला पॉइंट देखिएगा, in March 1918 Gandhi intervened in a dispute between cotton mill owners of Ahmedabad and the workers over the issue of discontinuation of plague bonus. अब 1917 और 1918 के आसपास भारत में फिर से प्लेग फैला था, खासकर ये गुजरात, महाराष्ट्र, दक्कन के क्षेत्र में। ठीक है, तो जो मिल ओनर्स हैं उन्होंने एक प्लेग के नाम का बोनस जो है वो इशू किया था। अब प्लेग के जाने के बाद जो वर्कर्स हैं वो कह रहे थे कि बोनस ये कंटिन्यूड रहना चाहिए, प्लस हमारी तनख्वाहों में वृद्धि करो। क्यों? क्योंकि ये जो विश्व युद्ध चल रहा है इसकी वजह से जो इन्फ्लेशन हुआ है, जो महंगाई बढ़ी है, तो हमारे जीवन का लेवल गिर गया है, हमारी इतनी तनख्वाह ही नहीं है जितनी महंगाई बढ़ गई है, तो हमारी तनख्वाह आप बढ़ाइए, प्लस ये जो बोनस आपने डिसकंटिन्यू कर दी है इस बोनस को कंटिन्यू रखिए, क्योंकि प्लेग भले ही चला गया है लेकिन उसका असर अभी भी है, तो हमें बोनस मिलता रहना चाहिए। ये डिस्प्यूट था वर्कर्स और किसके बीच में, मिल ओनर्स के बीच में। अब ये डिस्प्यूट धीरे धीरे बढ़ता जा रहा था, तो अहमदाबाद के कमिश्नर को समझ आया, अहमदाबाद के कलेक्टर को समझ आया कि नहीं, यहां पर सिचुएशन हाथ से बाहर निकल सकती है। तो उन्होंने gandhi जी को इनवाइट किया कि gandhi जी आप आइए और यहां पर एक कॉम्प्रोमाइज करवाइए, किसके बीच में, मिल ओनर्स और वर्कर्स के बीच में। तो यहां पर gandhi जी आए और किस तरह उन्होंने एक कॉम्प्रोमाइज करवाया, वही कॉम्प्रोमाइज जो है वो हमारा क्या है, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक के नाम से फेमस है। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि मैटर क्या था और उसका कॉम्प्रोमाइज जो है वो gandhi जी ने कैसे करवाया है। ठीक है, देखिएगा point, the British collector who feared a showdown asked Gandhi ji to bring pressure on the mill owners and work out a compromise, right. Showdown यहां लिखने का मतलब क्या है कि स्ट्राइक होगी, दंगा होगा, खून खराबा होगा, माहौल बिगड़ेगा, युद्ध का समय चल रहा है, महंगाई ऑलरेडी बहुत ज्यादा है, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन पे और ज्यादा प्रेशर पड़ेगा। तो कलेक्टर साहब ने सोचा कि gandhi जी को बुलाते हैं, वो एक कॉम्प्रोमाइज करा देंगे, मामला प्यार से निपट जाएगा। ठीक है, लेकिन इतना प्यार से निपटा नहीं मामला, देखते हैं हुआ क्या। Ambalal Sarabhai, one of the leading mill owners of the town, was a friend of Gandhiji and had just saved the Sabarmati Ashram from extinction by a generous donation. Ambalal Sarabhai Ahmedabad की इस मिल के ओनर्स में से एक, gandhi ji के खास मित्र, gandhi जी के साबरमती आश्रम को एविक्ट होने से, एविक्ट होना यानी कि उसको कुर्की होने से अंग्रेजी सरकार द्वारा जब्त ना हो जाए उससे बचाया उन्होंने by donating some fair amount और a generous amount to the Sabarmati Ashram. That means Gandhi ji से अच्छे रिलेशन उनके। अब gandhi जी जो है वो मजदूरों में, पीजेंट्स में भी फेमस हैं, और gandhi जी जो है वो मिल ओनर्स के साथ भी रिस्पेक्टेबल उनके रिलेशंस हैं। तो यहां पर जो है वो एक कॉम्प्रोमाइज ला सकते हैं gandhi जी। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, Gandhi ji persuaded the mill owners and the workers to agree to arbitration by a tribunal, but the mill owners taking advantage of a stray strike withdrew from the agreement. ठीक है, अब यहां पर देखिए gandhi जी ने इनिशियली जो है वो क्या कॉम्प्रोमाइज करवाया। gandhi जी ने कहा कि मिल ओनर्स हैं और वर्कर्स हैं, आप दोनों एक काम कीजिए, अपना मामला एक ट्रिब्यूनल के पास ले जाइए और वो ट्रिब्यूनल जो है वो एक बहुत अनबायस्ड तरीके का एक कॉम्प्रोमाइज करवा देगी आपके बीच में। मैं क्या करूंगा कॉम्प्रोमाइज, आप एक किसी सरकारी अथॉरिटी के पास चले जाइए, वो आपका कॉम्प्रोमाइज कर लेगा। ट्रिब्यूनल एक ऐसा व्यक्ति या एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो कि क्या करता है, जो कि जजमेंट देता है या क्लैरिफिकेशन प्रोवाइड करता है किसी मैटर में, या किसी मैटर में जो है वो कॉम्प्रोमाइज करवाने का काम करता है, किसी मैटर में क्लेम दिलवाने का काम करता है, उसको कहा जाता है एक ट्रिब्यूनल। ठीक है, तो gandhi जी ने बोला कि एक ट्रिब्यूनल जो है वो एस्टेब्लिश कर देगी अंग्रेजी सरकार, हो सकता है कि कलेक्टर साहब ही कर दें, ठीक है, और वहां पर जाके आप मामला निपटा लीजिए। ऐसा बोल के gandhi जी सीन से चले गए, बाहर हो गए इस समय। अब जो मिल ओनर्स हैं उन्होंने पहले तो बोल दिया हाँ ठीक है हम कर देंगे ऐसे, लेकिन उन्होंने देखा कि जो स्ट्राइक है, स्ट्राइक तो चल ही रही थी पहले, राइट, लेकिन स्ट्राइक धीरे धीरे धीमी पड़ रही है, ठीक है, तो उन्होंने जो मिल के जो वर्कर्स हैं, मिल ओनर्स ने मिल वर्कर्स पर यह सीधा प्रेशर डाला कि अगर आपने हमारा दिया हुआ 20% का जो ऑफर है ये नहीं माना तो हम आपको कर देंगे डिसमिस और आपकी जगह बंबई से हम बुला लेंगे और मतलब मजदूरों को बुला लेंगे, और हमें मजदूरों की कमी नहीं है, हम आपको निकाल देंगे बाहर। तो ये क्लियर धमकी जो है वो दी। और जबकि जो वर्कर्स हैं वो क्या मांग रहे थे, वो कह रहे थे कि हमें 50% बढ़ोतरी चाहिए अपने वेतन में, अपनी आय में, अपनी सैलरी में, ताकि ये जो बढ़ा हुआ इन्फ्लेशन है, ये जो मार्केट में इन्फ्लेशन आ गया है, उससे हम अपनी जीवन की जो भी हमारी सैलरी मिल रही है वो थोड़ी बढ़े, ताकि हमारा लाइफस्टाइल भी जो है वो थोड़ा सुधर सके, अदरवाइज बहुत गरीब है हम इस वजह से। ठीक है, तो यहां पर gandhi जी ने जो ट्रिब्यूनल वाली बात बोली थी, जो मिल के ओनर्स थे उन्होंने ये बात नहीं मानी और वो बदल गए अपनी बात से। ठीक है, देखिए gandhi, ये वाला पॉइंट हमने देख लिया। Gandhi ji persuaded the mill owners and the workers to agree to arbitration by a tribunal, but the mill owners taking advantage of a stray strike withdrew from the agreement. The workers were demanding a raise of 50% in their wages so that they could manage in the time Times of warfare inflation. Worker क्या मांग रहे थे? 50%। The mill owners were ready to give only 20%। Mill owner ने क्या बोला कि केवल 20% देंगे भैया, ठीक है, 20% wage hike, the workers went on strike. और वर्कर्स जो है वो 20% सुनकर वापस जो है वो स्ट्राइक पर चले गए और धमकी दी वहां पर कि अगर आप जो है वो नहीं मानेंगे तो हम आपको निकाल देंगे, आपकी जगह किसी और को जो है वो अपॉइंट कर देंगे, ठीक है। अब देखते हैं आगे क्या हुआ। ऑलराइट, नेक्स्ट पॉइंट देखिए, the workers of the mill turn to Anusuya Sarabhai for the help in fighting for justice. अब ये अनुसुईया साराभाई कौन है देखिएगा। Anusuya Sarabhai was a social worker who was also the sister of Ambalal Sarabhai. Ambalal Sarabhai जो कि वन ऑफ the owner है मिल के, उनकी बहन है कौन? अनुसुईया साराभाई। उनसे मदद मांगी वर्कर्स ने, क्योंकि अनुसुईया साराभाई कौन है? एक सोशल वर्कर है, ठीक है। देखिएगा क्या है, Anusuya Sarabhai was a social worker who was also the sister of Ambalal Sarabhai, one of the mill owners and the president of Ahmedabad Mill Owners Association, founded in 1891 to develop the textile industry in Ahmedabad. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। Ambalal Sarabhai was the president of Ahmedabad Mill Owners Association, 1891 में फाउंडेड, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, Anusuya Ben went to Gandhi, who was respected by the mill owners and the workers, and asked him to intervene and help resolve the impasse between the workers and employers. ठीक है। सो अनुसुईया बेन जो है वो उन्होंने क्या किया, अनुसुईया जी ने गांधी जी को अप्रोच किया कि गांधी जी अब आप कुछ कीजिए। अब गांधी जी आए तो गांधी जी जो है वो दोनों अंबालाल के भी मित्र हैं और वर्कर्स के भी क्या है वो शुभ चिंतक, ठीक है। उनको ऐसा कुछ करना है कि दोनों के लिए जो है वो बना रहे मामला, ठीक है। तो वर्कर्स मांग रहे थे 50% और मिल ओनर्स देने को तैयार थे 20%। तो गांधी जी ने कहा कि 35% जो है वो दोनों के लिए बिल्कुल वाजिब रहेगा, तो 35% का एक क्या कर लेते हैं हम, कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं, ठीक है, ताकि आप 35% जो है वो क्या दें अपने वर्कर्स को, वेज में हाइक दें, यानी कि उनकी सैलरी में इंक्रीज करें 35% का, ठीक है। देखिएगा, though Gandhi ji was a friend of Ambalal, he took up the workers cause. Anusuya too supported the workers and was one of the chief lieutenants of Gandhi's Gandhi ji, right. Next point देखिएगा, it was Anusuiya Ben who went on later to form the Ahmedabad textile labour association. ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा, अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन 1920 किसने एस्टेब्लिश करी है? अनुसुईया बेन, और गांधी जी उसमें साथ थे उनके, ठीक है। Gandhi asked the workers to go on a strike and demand a 35% increase in wages instead of 50%. Anusuiya Ben ने गांधी जी को अप्रोच किया। गांधी जी ने वर्कर्स को कहा कि तुम 50% मत मांगो, तुम स्ट्राइक पर जाओ और तुम 35% मांगो, तुम्हें 50 नहीं देंगे वो, लेकिन तुम्हें 35 जरूर दे देंगे। वर्कर्स जो है वो गांधी जी की बात मान के स्ट्राइक पे चले गए। कुछ समय बाद स्ट्राइक जो है वो फीकी पड़ने लगी। अब गांधी जी ने सोचा कि अब क्या किया जाए, वापस जो है वो जोश कैसे जगा जाए वर्कर्स के बीच में। तो गांधी जी ने बोला कि मैं क्या करूंगा, मैं करूंगा फास्ट, मैं भूख हड़ताल पे बैठूंगा जब तक मैं मर नहीं जाता। गांधी जी ने बोला कि या तो तुम्हें 35% मिलेंगे या तो मैं अपने वचन को निभाते हुए मर जाऊंगा, और मेरा फास्ट करना ये उस चीज का एविडेंस है। तो गांधी जी बैठ गए फास्ट अनटू the death, ठीक है। गांधी जी ने फास्टिंग करी, बहुत समय तक प्रेशर जो है वो मिल ओनर्स पर बढ़ता गया, गांधी जी की तबीयत खराब होती गई। फाइनली मिल ओनर्स को जो है वो असीड करना पड़ा, उन्होंने जो है वो कंडीशंस मान ली वर्कर्स की और 35% का दे दिया गया हाइक किसको, वर्कर्स को। और ये कॉम्प्रोमाइज जो है वो कहां पर हुआ है, अहमदाबाद जो मिल स्ट्राइक है या जो अहमदाबाद जो वर्कर्स का जो मामला है उसमें गांधी जी का ये रोल हमने आज देखा, ठीक है। सो इन्हीं सारी चीजों को हम पॉइंट्स में देख लेते हैं। So Gandhi advised the workers to remain non violent while on strike. When negotiations with mill owners did not progress, he himself undertook a fast unto death, जो कि भारत में गांधी जी का पहला, भारत में गांधी जी की पहली भूख हड़ताल थी, किसमें, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक में। गांधी जी का पहला सिविल डिसोबीडियंस चंपारण, ठीक है, चंपारण का जो मामला है। उसके बाद देखिएगा, but the fast also had the effect of putting pressure on the mill owners who finally agreed to submit the issue to a tribunal. The strike was withdrawn. In the end, tribunal awarded the worker a 35% wage hike. ठीक है, गांधी जी ने फास्ट किया, मिल ओनर्स पर प्रेशर बढ़ा, फाइनली मिल ओनर्स ने बोला कि चलो कोई बात नहीं, ट्राइब्यूनल पर ले जाते हैं वो और वो फैसला कर लेंगे। और जो ट्राइब्यूनल है उसने फाइनली 35% का जो है वो वेज हाइक दिया वर्कर्स को, यानी कि 35% उनकी सैलरी जो है वो बढ़ा दी जाए। तो इस तरह जो अहमदाबाद के जो मिल वर्कर्स हैं उनके लिए भी जो है वो गांधी जी ने क्या किया, यहां पर सत्याग्रह किया। अब गांधी जी का जो सत्याग्रह है ना, वो सत्याग्रह उन्होंने साउथ अफ्रीका में भी किया है, लेकिन उसके लिए उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस, नॉन कोऑपरेशन, भूख हड़ताल, इन सब शब्दों का इस्तेमाल नहीं किया। वहां पर सत्याग्रह ही हो रहा है। भारत में इन सत्याग्रहों के लिए गांधी जी ने अलग अलग नाम रखे, क्योंकि भारत डाइवर्स कंट्री है और बहुत सारी अलग अलग तरीके की सिचुएशंस हैं, तो अलग अलग तरीके के मेथड्स जो हैं वो होने चाहिए। सत्याग्रह ओवरऑल सबको सत्याग्रह ही कहेंगे, लेकिन सत्याग्रह में सिविल डिसोबीडियंस है, नॉन कोऑपरेशन है और हंगर स्ट्राइक है। ठीक है। सो पहले चंपारण में हमें एग्जाम्पल देखने को मिला किसका, पहली सिविल डिसोबीडियंस का। तो ध्यान रखेंगे, चंपारण में पहला सिविल डिसोबीडियंस, पहला सविनय अवज्ञा आंदोलन। Ahmedabad मिल स्ट्राइक में पहली भूख हड़ताल, पहली हंगर स्ट्राइक। और क्या बच गया, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। तो नॉन कोऑपरेशन हमें पहली बार कहां देखने को मिलता है? नॉन कोऑपरेशन हमें देखने को मिलेगा जो Kheda सत्याग्रह है उसमें। ठीक है, तो आइए अब देखते हैं Kheda सत्याग्रह क्या है। सो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, Kheda Satyagraha 1918, फर्स्ट नॉन कोऑपरेशन। पहला पॉइंट देखिएगा, because of drought इन 1918, यानी सूखा पड़ा था 1918 में, in 1918 the crops failed in Kheda district of Gujarat. अब सूखा पड़ेगा तो फसल तो नष्ट हो ही जाएगी। अब अंग्रेजी सरकार भी ये बात भली भांति जानती थी कि सूखा पड़ेगा फसल नष्ट हो जाएगी। सो that means कुछ ना कुछ एक ऐसा कानून बनाना पड़ेगा कि जिस साल फसल नष्ट हो जाए, ठीक है, उस साल जो है वो टैक्स लिया जाए या ना लिया जाए, उसके लिए कुछ ना कुछ रियायत जो है वो होनी चाहिए। तो इसके लिए रियायत ये थी कि जिस साल सूखा पड़ेगा और अगर आम उपज से 1/4 से भी कम अगर उपज हो, यानी कि एक साल में एवरेज जितना प्रोडक्शन होता है अगर उससे 1/4 से भी कम प्रोडक्शन हुआ हो तो उस साल टैक्स नहीं लिया जाएगा। ये अंग्रेजों के द्वारा रूल था। ठीक है, फिर से सुन लीजिए कि अगर एक साल की कोई जर्नल प्रोडक्शन है, कोई एवरेज प्रोडक्शन है, उससे अगर 1/4 से भी कम उपज हुई है, भले ही वो बाढ़ आ जाने की वजह से हो, सूखा आ जाने की वजह से हो या अन्य किसी भी कारण की वजह से हो, अगर जो प्रोडक्शन है, जो टोटल उपज है वो 1/4 से कम हो तो टैक्स नहीं लिया जाएगा। ठीक है, पॉइंट देखिएगा, अकॉर्डिंग टू रेवेन्यू कोड, ये क्या था, रेवेन्यू कोड था। So according to revenue code, if the yield was less than 1/4 the normal produce, the farmer were entitled to remission. है ना, 1/4 से कम हो तो उनको रेमिशन, रेमिट कर दिया जाएगा, यानी उस साल उन्हें टैक्स नहीं देना। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, the Gujarat Sabha consisting of the peasants submitted petitions to the highest governing authorities of the province requesting the revenue assessment for the year of 1919 be suspended. 1918 में सूखा पड़ा था, उन्होंने कहा कि 1918-1919 कि जितना भी हमें देना है ना कर, वो माफ किया जाए क्योंकि प्रोडक्शन हुआ ही नहीं है, सूखा पड़ा है। लेकिन भले ही कोड कुछ भी कहता हो, रेवेन्यू कोड कुछ भी कह रहा हो, अंग्रेजी सरकार ने बोला कि टैक्स लेना है तो टैक्स लेना ही है हमें, क्योंकि युद्ध में खर्चा हो गया था बहुत, अंग्रेजी सरकार को पैसा चाहिए था तो टैक्स उन्होंने निकालना ही था, उनकी भी मजबूरी थी। लेकिन भारतीयों पर उन्होंने क्या बोला कि टैक्स हमें इतना तो चाहिए ही, अगर नहीं देंगे तो आपकी जमीनें हम जब्त कर लेंगे, आपके सामानों को कॉन्फिस्केट कर लिया जाएगा, आपके जानवरों को जब्त कर लिया जाएगा, यानी कि किसी भी तरह की आपकी प्रॉपर्टी है उसको आप हम जब्त कर लेंगे। और फिर भी अगर रेवेन्यू पूरा नहीं होता तो आपसे गुलामी लिखवा ली जाएगी, इंडेंचर्ड लेबर मैंने आपको पिछले सेशन में समझाया है। तो आपसे गुलामी लिखवा ली जाएगी, फिर इतने साल आपको हमारे लिए या इतने दिनों या इतने महीनों तक आपको हमारे लिए काम करना पड़ेगा। अब ये जो इंडेंचर्ड लेबर है ना, इसको बेगार के साथ कई बार जो है वो कंफ्यूज कर दिया जाता है। बेगार एक अलग सिस्टम है, मैं किसी और सेशन में समझाऊंगा, जो कि नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस और जो पहाड़ी राज्य हैं यहाँ पर बेगार, या पंजाब के जो राज्य हैं यहाँ पर बेगार की प्रथा जो है वो काफी फेमस हुई थी। तो बेगार क्या है वो एक अलग सेशन में बात करेंगे, लेकिन बेगार से अलग था इंडेंचर्ड लेबर का सिस्टम, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, the government however remained adamant. Adamant का मतलब अपनी जिद पर अड़ी रही, अपने पॉइंट पर अड़ी रही, and said the property of the farmers would be seized if the taxes were not paid. Tax नहीं देंगे तो आपकी संपत्ति को जब्त कर लिया जाएगा। Gandhi asked the farmers not to pay the taxes. Vallabhbhai Patel and a group of other devoted Gandhians, namely Narhari Parikh, Mohanlal Pandey and Ravishankar Vyas, who went around the villages, organized the villagers and told them what to do and gave the necessary political leadership. अब यहां पर वल्लभ भाई पटेल और विट्ठल भाई पटेल दोनों भाइयों का होम रीजन था खेड़ा, ठीक है। और यहां पर गांव-गांव जाकर ये जो गांधीयन आइडियोलॉजी फैल गई थी इस समय, और दोनों ब्रदर जो हैं वो गांधी के सपोर्टर्स थे, इन लोगों ने, और उसके अलावा जो और जितने भी वहां पर पॉलिटिकल शक्तियां एक्टिव है उन सबने इस पॉइंट पर काम करना शुरू किया। ऐसा नहीं है कि केवल गांधी जी और गांधीयन आइडियोलॉजी, ठीक है, सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी के मेंबर्स ने भी इस खेड़ा जो सत्याग्रह है इसमें उन्होंने भी पार्ट लिया है। तुरंत आप मुझे कमेंट्स में बताएंगे who established Servants of the Indian Society, ठीक है, किसने एस्टेब्लिश करी है, वो कौन फेमस जो है वो मॉडरेट लीडर हैं कांग्रेस के, ठीक है। सो टीम है एक पूरी की पूरी यंग एनर्जेटिक यूथ लीडर्स की, जो कि गांव-गांव जाकर लोगों को प्रोत्साहित कर रहे हैं कि अंग्रेज आएंगे, आपको टैक्स नहीं देना। हो सकता है कि आपके साथ वाला टैक्स देता हुआ मिल जाए, लेकिन आपको टैक्स नहीं देना, आपकी जमीनें वो छीनेंगे, कोई आप समस्या मत लीजिए, हम आपके साथ हैं, ये जमीनें आपको वापस दिला दी जाएंगी, ठीक है, आपकी जमीनें आपको मिल जाएंगी वापस, आप बस टैक्स मत दीजिएगा। जमीनें वो मिली वापस, लेकिन कुछ समय बाद, लेकिन मिल जरूर गई थी जमीनें, ठीक है।
अब यहां पर एक बहुत आश्चर्य की बात देखने को मिली सभी को, और अंग्रेजों का आश्चर्य हुआ कि ये जो गांधीयन आइडियोलॉजी है, लोगों का इस पे इतना ज्यादा भरोसा हो गया था। प्लस वो जो वहां के लोकल लीडर्स थे, खासकर विट्ठल भाई पटेल और वल्लभ भाई पटेल, उन्होंने इतना एंथुजियास्टिकली काम किया वहां पर कि लोगों की जमीन जो है वो कॉन्फिस्केट करी अंग्रेजों ने। जो वहां पर भूमिहर हो गए किसान, जिनके घर बार छीन लिए गए, उनका सपोर्ट जो है वो अन्य किसानों ने किया। आस पड़ोस के जो रीजन के लोग हैं उन्होंने अपने घरों के द्वार खोल दिए लोगों के लिए। तो यहां पर एक सेंस ऑफ यूनिटी डेवलप होती हुई दिखी, irrespective of religion, caste, creed. ठीक है, ऐसा नहीं है कि हिंदू केवल हिंदुओं के लिए दरवाजा खोल रहे हैं, सबके लिए दरवाजे खोले गए। सो जो खेड़ा से लोग बेघर हुए, आसपास के गांव में लोगों ने उनको अपने पास रहने की सेटलमेंट दी और लोगों ने अपना सत्याग्रह जो है वह जारी रखा, यानी कि नॉन कोऑपरेशन किया। वो अंग्रेजों के साथ कोऑपरेट नहीं कर रहे, टैक्स नहीं दे रहे हैं, so that's a non cooperation. ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, Patel along with his colleagues organise the tax revolt. Tax revolt किया गया। टैक्स रिवोल्ट का मतलब यह है कि कर नहीं दिया जाएगा, राइट, टैक्स रिवोल्ट है, यही तो मेन मुद्दा है कि कर नहीं देना है। Which the different ethnic and caste communities of Kheda supported, सबने सपोर्ट किया। The revolt was remarkable in that discipline and unity were maintained. मैंने बोला ना किस चीज में रिमार्केबल था रिवोल्ट की, डिसिप्लिन बहुत था, अहिंसा बरती गई सभी मामलों में, चंपारण में भी, Ahmedabad में भी और यहां पर खेड़ा में भी, तीनों चीजों में। खासकर मैं आपको बताऊं, खेड़ा का जो सत्याग्रह है ना, इसमें गांधी जी केवल एक लीडर के रूप में रहे और जिन्होंने काम किया वो एक्टिवली गांधीयन जो है वो जो यूथ नेता है उन्होंने किया, जैसे वल्लभ भाई पटेल और उनकी अन्य जो है वो पूरी टीम थी। इसी तरह गांधी जी अपने अंडर जो व्यक्ति थे उनको ट्रेन करते थे, उनके लिए असाइनमेंट्स जो है वो एस्टेब्लिश करते थे, ताकि वो किसमें निपुण हो जाएं, वो सत्याग्रह में निपुण हो जाएं। ठीक है, ये गांधी जी का, इसलिए गांधी जी कभी भी जेल में जाने से नहीं डरते थे। यानी कि अगर वो वल्लभ भाई पटेल को ट्रेन कर देते हैं, ठीक है, और अगर वो कभी भी जेल में चले जाते हैं तो वो जानते हैं कि वल्लभ जो है वो उनकी जगह मूवमेंट को संभाल लेंगे। अगर वल्लभ जेल में चले जाते हैं तो उनकी जगह कोई और मूवमेंट को संभाल लेगा। सो ये गांधी जी की स्ट्रेटजी थी कि मूवमेंट कभी भी लीडरलेस नहीं होगा, क्योंकि सभी लीडर होंगे तो, ठीक है, और कोई भी लीडर नहीं होगा जब सभी लीडर होंगे तो, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखिएगा, even when on non payment of taxes the government seize the farmers personal property, land and livelihood, a vast majority of Kheda's farmers did not desert Sardar Patel. लोगों के घर बार छीन लिए गए तभी भी सभी ने सरदार पटेल का साथ दिया। Gujaratis in the other parts who sympathized with the cause of the revolt helped by sheltering the relatives and property of protesting peasants, right? आस पड़ोस के गांव के लोगों ने खेड़ा के जो किसान हैं उनको अपने घरों में शरण दी।
और अगर अंग्रेजी सरकार जमीनें छीन रही हैं तो किसी ना किसी को बेचेंगी, तो जो भारतीय उन जमीनों को बेचने की, खरीदने की कोशिश कर रहा है उनको समाज से निकाल दिया गया या उनकी तरफ जो है वो समाज ने किनारा कर लिया। यानी कि अब लोग इस डर से जमीन भी नहीं खरीद रहे थे उन कन्फिस्केटेड जमीनों को, जो कि अंग्रेज जो है वो क्या कर रहे थे, जो कि जब्त कर रहे थे, वो अंग्रेज जब्त करके क्या करेंगे उन जमीनों का, उन जमीनों को किसी और को ठेके पर देंगे या बेच देंगे, राइट। तो अगर कोई और किसान अगर ठेके पे ले रहा है या खरीद रहा है तो वो भी संकोच कर रहा था खरीदने से। क्यों? क्योंकि समाज उसको अपनी बिरादरी से बेदखल कर देगा। तो इस तरह की एक यूनिटी क्रिएट हो गई थी इस मूवमेंट में, जो कि आइडियोलॉजी थी gandhi जी की, काम किया उनके यूथ नेताओं ने, ठीक है। तो जो ये जो खेड़ा का सत्याग्रह है इसमें gandhi ji was a leader, ठीक है, उन्होंने जो है वो ओवरसी किया पूरे मूवमेंट को, लेकिन काम जो है वो किसने किया, यूथ नेताओं ने, जैसे कि वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखिएगा, those Indians who sought to buy the confiscated lands were socially ostracized, यानी कि उनको ओस्ट्रेसाइज का मतलब कि बेदखल कर देना या उनको सोशली जो है वो साइडलाइन कर दिया गया। अब हो क्या रहा था, गांव वाले मान नहीं रहे थे, गांव के गांव लोग खाली कर दे रहे हैं, ठीक है, बोल रहे हैं कि आप जब्त कर लो कोई बात नहीं, हम नहीं देंगे टैक्स, नहीं देंगे तो नहीं देंगे। लेकिन यहां पर होने क्या लगा कि जो संपन्न थे, कुछ जो संपन्न थे वो टैक्स देने लग पड़े, ठीक है। तो उनको समझाया गया कि भैया आप टैक्स ना दो। अब धीरे धीरे टैक्स तो मिल नहीं रहा था सरकार को, लेकिन सरकार को टैक्स तो चाहिए था, तो सरकार ने एक चुपचाप एक रेजोल्यूशन, एक जो है वो कॉम्प्रोमाइज पास कर दिया, विदाउट जो है वो पब्लिकली उस चीज को अनाउंस किए कि जो दे सकता है ना वो दे दे, जो नहीं दे सकता है उसका माफ है, लेकिन आपको प्रूव करना पड़ेगा कि आप नहीं दे सकते। यानी कि जो संपन्न जो किसान हैं वो टैक्स दे देंगे और जो मार्जिनल हैं जिनको बहुत ज्यादा घाटा हो गया वो टैक्स नहीं देंगे, ठीक है। अब gandhi जी को भी पता थी ये बात कि जो मूवमेंट है वो फीका पड़ता जा रहा है, बहुत ज्यादा प्रेशर है सत्याग्रहियों के ऊपर, तो ये जो अंग्रेजों ने कॉम्प्रोमाइज तैयार किया है इसको मान लेते हैं, भले ही इसको पब्लिकली वो अनाउंस नहीं कर रहे हैं, अपनी तरफ से नहीं कर रहे हैं, सत्याग्रहियों ने तो किया ही। क्यों? क्योंकि अगर अंग्रेज झुक रहे हैं तो सत्याग्रही उसको बहुत बड़े तरीके से पोर्ट्रे करते थे कि देखिए हमारी जीत हो गई अंग्रेजों के खिलाफ, और इन्हीं छोटी छोटी जीतों को हम, इन्हीं छोटी छोटी जीतों के माध्यम से हम धीरे धीरे भारत को आजाद करा देंगे, ठीक है। इसीलिए अंग्रेज जो है वो अपने कॉम्प्रोमाइज को पब्लिकली पब्लिश नहीं करना चाहते थे, ठीक है। लेकिन अगर अंग्रेजों ने नहीं किया हो, सत्याग्रहियों ने तो पब्लिश किया ही उसे, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया है कि जो नेता है उस समय एक्टिव, सभी नेता जो है वो क्या है, जर्नलिस्ट हैं, उनके खुद के प्रेस हैं, उनकी खुद की पत्रिकाएं, अखबार वगैरह सारे काम वो खुद कर रहे हैं इस तरह के, ठीक है। सो लास्ट पॉइंट देखिएगा, ultimately the government sought to bring about an agreement with the farmers, it agreed to suspend the tax. क्या क्या अग्रीमेंट बना? पहली चीज Agreed to suspend the tax, tax को सस्पेंड किया जाएगा for the year and for the next year reduce the increase in rate. अगले साल के लिए कीमतें बढ़ाई नहीं जाएंगी, घटाई जाएंगी, इस साल का रिलैक्स कर दिया जाएगा और जो दे सकता है वो दे दे, ठीक है। And return all the confiscated property, जितनी भी प्रॉपर्टी जब्त की गई है उस सारी प्रॉपर्टी को रिटर्न करा जाए, क्योंकि कोई खरीद ही नहीं रहा था उसे, तो रिटर्न करनी पड़ी, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है कि कोई भी नहीं खरीद रहा था, लेकिन बहुत कम लोग खरीद रहे थे, संकोच था, बहुत नीचे, मतलब बहुत कम दाम में जा रहे थे, उससे ज्यादा तो वापस दे देंगे और फिर 2-3 साल बाद वहां से टैक्स आने लग जाएगा तो ज्यादा कमाई हो जाती है अंग्रेजों को, इसलिए उन्होंने जमीनें भी वापस कर दी। यह था हमारा खेड़ा सत्याग्रह, ठीक है। तो आज हमने क्या समझा? आज हमने समझा चंपारण, Ahmedabad और खेड़ा में किया गया सत्याग्रह, यानी कि पहला सिविल डिसोबीडियंस, पहली हंगर स्ट्राइक और पहला नॉन कोऑपरेशन जो किया है गांधी जी ने भारत में। इससे क्या बात सिद्ध हुई? इससे यह बात सिद्ध हुई कि भारत में अब जनता मास एजिटेशन के लेवल पर आ गई है, क्योंकि गांधी जी ने जब छोटे छोटे जो है वो मतलब छोटे लेवल पर जब गांधी जी ने मास एजिटेशन करने की कोशिश करी तो जनता उन आइडियाज को समझ सकी। That means अब मास एजिटेशन का फेस आ गया है। दूसरी बात, गांधी जी को यह पता चली कि मेरी जो है वो बहुत अच्छी इमेज बन गई है और यही भारत को अभी जरूरत है कि एक ऐसा लीडर हो जो कि मूवमेंट में मौजूद हो चाहे ना हो, चाहे जेल में हो चाहे बाहर हो, लेकिन मूवमेंट चलता रहे। एक ऐसी पोजीशन में मैं आ चुका हूं, that means अब मैं एक बड़ा जो है वो क्या कर सकता हूं, मास एजिटेशन लेकर ला सकता हूं। अब मुझे किसी एक मुद्दे की जरूरत है बस। वही मुद्दा रॉलेट एक्ट के रूप में, वही मुद्दा जलियांवाला बाग हत्याकांड के रूप में, और वही मुद्दा जो मैंने आपको बताया ना खिलाफत आंदोलन के रूप में गांधी जी को मिला। इन सबको गांधी जी ने जोड़ दिया और फिर नॉन कोऑपरेशन जो है वो गांधी जी ने क्या किया, लीड या नॉन कोऑपरेशन जो है वो शुरू किया। तो ये खिलाफत आंदोलन और नॉन कोऑपरेशन, ये मैंने आपको पिछला सेशन करवा दिया है, make sure you watch that, उस सेशन को जरूर देखिएगा। रॉलेट सत्याग्रह और ये सारी पॉइंट में मैंने थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन किया है उसमें, लेकिन इसके बाद मैं आपको रॉलेट सत्याग्रह भी करवाऊंगा, अगला ही टॉपिक, ठीक है। उसमें मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा कि रॉलेट सत्याग्रह और जलियांवाला बाग हत्याकांड क्या था, ठीक है। आज हम केवल इतना ही पढ़ेंगे। आज हमने क्या क्या पढ़ा, जैसे कि मैंने आपको बताया, चंपारण, Ahmedabad और खेड़ा, तीन सत्याग्रह, तीनों सत्याग्रहों में अलग अलग जो है वो सत्याग्रह के तरीके जो है वो गांधी जी ने प्रैक्टिस किए। पहले गांधी जी ने प्रैक्टिस किए, ये समझ रहे हैं आप, फिर उसके बाद उन्होंने बड़े लेवल पर किया। मैंने बोला ना गांधी जी की थ्योरी क्या थी कि मैं पहले पूरे सिस्टम को खुद से समझूंगा, फिर छोटे लेवल पर प्रैक्टिस करूंगा, फिर बड़े लेवल पर लेकर जाऊंगा। तो ये जो खेड़ा, चंपारण और Ahmedabad है, ये गांधी जी ने सत्याग्रह को पहले ट्राई किया भारत में कि चलेगा भी या नहीं, उसके बाद फिर उन्होंने नॉन कोऑपरेशन बड़े लेवल पर लेकर आए। और बारदोली से सिविल डिसोबीडियंस लाने का भी इरादा था नो टैक्स मूवमेंट का, लेकिन नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के हिंसक हो जाने की वजह से उन्हें वापस लेना पड़ा। तो युद्ध विराम, युद्ध की नीति उन्हें लानी पड़ी, ठीक है। सो आज के सेशन में केवल इतना ही। अगर आपने पिछला सेशन नहीं देखा है या पिछली वीडियोस को नहीं देखा है तो make sure you watch all those videos, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। और अगर आपने ये पूरा वीडियो देखा है और अगर आप पिछले जो भी सेशंस देख रहे हैं उनके बारे में कमेंट नीचे जरूर कीजिएगा, आपको कैसे लगे, अच्छे लगे पॉइंट्स, बुरे लगे, कहां सही लगा, कहां गलत लगा, वो सारी चीजें मेंशन कीजिएगा। हमें वीडियोस को सुधारने में मदद मिलती है, फीडबैक is really necessary, ठीक है। सो उसके अलावा ये वीडियो कैसे लगी कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आप सिविल सर्विस एस्पायरेंट हैं तो नीचे ही आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा StudyIQ की लर्निंग एप्लीकेशन का, उस पर सीएसई से रिलेटेड एक पूरा स्मार्ट कोर्स अवेलेबल है। एंड फॉर that matter अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो बहुत सारा मटेरियल उस एप्लीकेशन पर अवेलेबल है, make sure you check that out, ठीक है। सो आज के सेशन को यहीं मैं कंक्लूड करता हूं। मेरा नाम है विशाल चौहान, मैं मिलूंगा आपसे अगले सेशन में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, टेक केयर।